Okay, so this is the third episode of JavaScript interview preparation, right? So first two episode में हमने देखा था कि होस्टिंग क्या है, उसके बाद क्लोजर क्या है और उनके प्रोग्राम्स भी देखे थे। अब थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है इस prototype में। नॉर्मली हमें सिर्फ थ्योरेटिकल याद रखना है, ऐसा कुछ प्रोग्राम्स और सिंटैक्स तो कुछ है नहीं, राइट? है लेकिन वो बहुत एडवांस लेवल पे ही जाता है, जिसको प्रोटोटाइपल इनहेरिटेंस बोलते हैं। बट वो प्रोटोटाइपल इनहेरिटेंस अगर आपको नहीं भी पता है तो भी चलेगा, लेकिन prototype क्या है, किसे prototype कहा जाता है, ये आपको पता ही होना चाहिए। ये आपको ऑलरेडी पता है लेकिन उस चीज को ये कहा जाता है ये आपको पता नहीं। ओके, सो एक स्क्रिप्ट टैग ओपन करता हूं मैं। अब इस स्क्रिप्ट टैग में मैं अलग-अलग डेटा टाइप के वेरिएबल्स क्रिएट करता हूँ। सो पहला डेटा टाइप से स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल क्रिएट करता हूँ। First name, let's say put it my name Chetan. Okay, first name का डेटा टाइप क्या है? स्ट्रिंग। अगर मैं यहाँ पे ओवर करता हूँ तो देखो कोलन के बाद क्या आया? स्ट्रिंग। इस वेरिएबल में जो डेटा स्टोर किया उसका टाइप जो है उसके अकॉर्डिंग मुझे इस वेरिएबल का डेटा टाइप मिलता है, स्ट्रिंग मिला है, right. One more variable create करते हैं, वेर रोल और प्रोडक्ट प्राइस रखते हैं। Product price is equal to twelve hundred. Okay, अब इसमें देखो, इसको अगर हॉवर करता हूँ तो डेटा टाइप क्या मिला? नंबर, क्योंकि इस वेरिएबल में डेटा जो स्टोर्ड है उसका डेटा टाइप क्या है? इंटीजर, मतलब नंबर, राइट। JavaScript में स्ट्रिंग और नंबर ही है। अब इसको अगर मैं भले ही पॉइंट भी वैल्यू देता हूँ कुछ, तो भी ये नंबर ही रहेगा, क्योंकि JavaScript में फ्लोट या डबल ऐसा कुछ है नहीं। सब कुछ मतलब इंटीजर रहे या फ्लोटिंग डेसिमल पॉइंट वाला नंबर रहे, सब कुछ नंबर में ही जाता है। बाकी सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है जिसमें पॉइंट के लिए अलग डेटा टाइप रहता है, लेकिन JavaScript में everything goes into number only. ठीक है, उसके बाद वेर करंट डेट, आज की डेट स्टोर करते हैं न्यू डेट से। अब यहाँ पे अगर मैं हॉवर करता हूँ तो देखो डेटा टाइप क्या आया? डेट, राइट। लास्ट है boolean is active is equal to it's initialize with false, right, boolean आया। सो ये मेरे nothing but primitive data type है। उसके बाद मेरे डिराइव्ड डेटा टाइप ऑब्जेक्ट और array, right. So let's say student obj equal to curly bracket, curly bracket के अंदर नेम, Rahul, city Pune, state M H Maharashtra. Okay, अब इस पे अगर मैं हॉवर करता हूँ, राइट, अब दिखते समय ये ऐसा दिख रहा है, लेकिन इसका टाइप क्या है, ऑब्जेक्ट है। ओके, अब ऑब्जेक्ट हो गया और फिर मेरा बचा है array. So city list is equal to square bracket, square bracket के अंदर मेरा सिटी का अरे। ठीक है, सिटी लिस्ट को हॉवर करता हूँ तो यहाँ पे वो दिख रहा है कि नहीं ये स्ट्रिंग का अरे है, बट इसका data type nothing but array है। ओके, सो <clears throat> अब एक्चुअली prototype पे आते हैं। ये मैंने अलग-अलग डेटा टाइप जो स्टोर कर सकता हूँ मैं, वो मैंने डेटा टाइप यहाँ पे सब स्टोर किया है। और एक रहता है वेर, यहाँ पे सिर्फ स्टूडेंट लिखता हूँ मैं और यहाँ पे, यहाँ पे वैल्यू स्टोर करता हूँ null. Null is also kind of value, correct. और where employee is equal to यहाँ पे स्टोर करता हूँ undefined. These are also nothing but value ना। एक वेरिएबल को कौन सी कौन सी वैल्यू असाइन हो सकती है, स्ट्रिंग हो सकती है, नंबर हो सकती है, डेट हो सकती है, बुलियन वैल्यू हो सकती है, ऑब्जेक्ट रह सकता है, अरे रह सकता है, अरे ऑफ ऑब्जेक्ट रह सकता है, राइट, या फिर नल रह सकती है, या फिर अनडिफाइंड रह सकती है। These are the all possible values a variable can have, right. ये सारी डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज, मतलब डिफरेंट डिफरेंट डेटा टाइप है जो इस वे-, एक वेरिएबल में हम स्टोर कर सकते हैं। ओके, अब, अब एक्चुअल स्टोरी स्टार्ट होगी। अब फर्स्ट नेम और डॉट करता हूं मैं, सो थोड़ा सा भी याद रखो ये इमेज। फर्स्ट नेम अगर मैंने डॉट किया तो देखो यहाँ पे कौन सी मेथड आ रही है, char at, char code at, concat, end with, include, index of, length, match, capitalise, to lower, to upper, दिख रहा है, टू स्ट्रिंग, ट्रिम, स्टार्ट। ये स्ट्रिंग की मेथड है क्योंकि फर्स्ट नेम वेरिएबल में कौन सा डेटा है, फर्स्ट नेम में जो वेरिएबल, फर्स्ट नेम वेरिएबल में जो डेटा स्टोर्ड है उसका डेटा टाइप है स्ट्रिंग। सो ये सारी जो मेथड आपको सजेस्ट हो रही है ना, ये कहाँ से आ रही है, स्ट्रिंग डेटा टाइप के लिए। ओके, अब सेम चीज प्रोडक्ट प्राइस के साथ करता हूं मैं, डॉट। अब यहाँ पे देखो पांच छह ही मेथड आ रही है, टू एक्सपोनेंशियल क्या आता है ये, टू एक्सपोनेंशियल, उसके बाद to fix, to local string, to precision, to string और वैल्यू। नंबर के साथ इतनी ही मेथड आ रही है, स्ट्रिंग के साथ बहुत सारी मेथड आ रही थी, देखो इतनी सारी मेथड आ रही थी, ये जो डायमंड ब्रैकेट में दिख रहा है और ये मेरी प्रॉपर्टी और ये बाकी मेथड्स, राइट। सो स्ट्रिंग के साथ इतनी मेथड आ रही थी, नंबर के साथ इतनी ही मेथड आ रही है। सेम अभी डेट के साथ देखते हैं, डॉट, अब डेट के साथ कुछ तो भी अलग ही आ रही है, get date, get day, get full year, get hours, get millisecond, फिर सेट, जैसे ये गेट वाली मेथड है वैसे भी सेट वाली मेथड आएगी, राइट। ये और कुछ है, राइट। सो डेट, अगर इसमें एक आध कोई वेरिएबल में डेट स्टोर्ड है तो उसमें कुछ अलग ही मेथड और प्रॉपर्टीज आ रही है, राइट। वैसे ही अगर मैं बुलियन करता हूँ, बुलियन को डॉट करता हूँ <clears throat> डॉट, सो यहाँ पे एक ही मेथड है वैल्यू ऑफ बुलियन के केस में, ओके। अब सेम चीज ऑब्जेक्ट के साथ करता हूं मैं, ऑब्जेक्ट डॉट। अब ऑब्जेक्ट के साथ ऑब्वियसली मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है तो उसके अंदर तीन ही प्रॉपर्टीज, तो तीन ही प्रॉपर्टी आएगी, बट ऑब्जेक्ट की खुद से अलग मेथड्स है, वो बाद में बताऊंगा, ओके। बट उसके बाद अरे है मेरा, सो अरे डॉट करता हूं तो देखो अरे पे फिर से मेरी अलग ही कुछ मेथड्स आई है। ये ऐसी मेथड है जो सिर्फ अरे पे काम करती है, concat, fill, filter, find, right, map, join, reduce, sum, shift, unshift, push, pop, जो भी अरे की मेथड्स आपको याद है वो सारी सजेस्ट हो रही है। अब यहाँ पे स्टोरी क्या हुआ, जो जो वेरिएबल है उस वेरिएबल के बाद मैं अगर डॉट प्रेस करता हूं तो कुछ डेटा टाइप के अकॉर्डिंग मुझे वेरिएबल फंक्शंस और मेथड सजेस्ट हो रही है, राइट। स्ट्रिंग डेटा टाइप है तो उसकी कुछ अलग मेथड है, नंबर डेटा टाइप है तो उसकी कुछ अलग मेथड्स है, डेट डेटा टाइप है तो उसको कुछ अलग मेथड सजेस्ट हो रही है। सो ये नथिंग बट जो हर एक वेरिएबल को उसके डेटा टाइप के अकॉर्डिंगली जो मेथड सजेस्ट हो रही है, right, this process is nothing but prototype, okay. ये सिंपल वर्ड में है, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए, ये बताना नहीं है ऐसे, राइट। सो अब prototype की डेफिनेशन क्या है? So prototype is just an object which get assigned by JavaScript engine to any variable we create in the script tag. मतलब prototype is nothing but an object, okay? It will contain some methods or some properties also, which get assigned to the variable we create. According to the data type of that variable, JavaScript engine will attach some functions and the method, uh, so some methods or the properties to that variable. Okay, so JavaScript engine, right? Compiler जो है JavaScript का, वो क्या करता है, वेरिएबल के डेटा टाइप के अकॉर्डिंग इस वेरिएबल को कुछ मेथड और प्रॉपर्टीज असाइन करता है। सो ये जो आप देख रहे हो ना, स्ट्रिंग के कम, स्ट्रिंग को डॉट अगर करता हूं मैं तो यहाँ पे एक ही प्रॉपर्टी है, लेंथ, बाकी सारे मेथड्स है, राइट। ये डायमंड शेप जो है ये मेथड्स है, और ये जो स्क्वायर बैक, क्या बोलते हैं इसको, रेक्टेंगल बोलते हैं, रेक्टेंगल में प्रॉपर्टी है, राइट। ये स्ट्रिंग के केस में ये आई है, अरे के केस में कुछ अलग थी, राइट, डेट के केस में कुछ अलग थी। सो ये जो आ रहा है प्रॉपर्टीज और फंक्शन, इसको नथिंग बट prototype बोलते हैं।
मतलब जो डेटा टाइप है अपने पास अलग अलग, उनकी स्पेसिफिक कुछ मेथड्स है और वो कौन असाइन करता है वेरिएबल को? javascript का इंजन। सो ये मेरी सिंपल डेफिनेशन है prototype की, अंडरस्टैंडिंग मैंने आपको बताया कि जो मैं वेरिएबल क्रिएट करता हूँ उस वेरिएबल में जिस डेटा, जिस टाइप का डेटा है उस अकॉर्डिंग उस वेरिएबल को डॉट करने के बाद जो फंक्शंस और प्रॉपर्टी सजेस्ट होती हो, right, that is nothing but prototype. ये इतना सिंपल है, ये ऑलरेडी आपको पता था। डेट पे कभी फिल्टर आया क्या? नहीं किया ना। आपके डेट, डेट किसी वेरिएबल में डेट स्टोर किया उस पर फिल्टर पुश पॉप नहीं चलेगा, क्योंकि अपने को पता है पुश पॉप फिल्टर ये मेथड किस पे चलती है, सिर्फ अरे पे चलती है, राइट। सो ये जो सब अपने आप आता है, राइट, सो ये क्या, ये कौन करता है? javascript इंजन करता है। ओके, सो इतना सिंपल है what is prototype. इसकी प्रॉपर डेफिनेशन दिखा देता हूं मैं, javascript prototype. देखो, it is just an object which is attached by a JavaScript engine to array, object, variable or function, whatever we create in JavaScript. We can access those properties and function in available in object by using dot operator, right? This is nothing but a simple, very understandable definition of prototype in JavaScript. Okay? जब भी हम वेरिएबल के बाद डॉट करते तो जो भी फंक्शंस और मेथड सजेस्ट होती है that is nothing but prototype. और वो कौन असाइन करता है तो javascript का इंजन, मतलब javascript जो चलाता होगा कंपाइलर और सब कुछ, राइट। सो सिंपल ये एक वर्ड ही एक ऐसा है जो यूज करना है आपको, JavaScript engine, that's it. So prototype की simple definition, it is just an object which get assigned to any variable which we create, right, in JavaScript, and we can access all those methods and function by using dot operator. That's it. This is that simple as. Okay. So जैसा हमने क्लोजर देखा था, क्लोजर भी छोटा सा ही था, राइट, उसमें भी बहुत का कुछ अलग सिंटैक्स नहीं था, वैसे भी prototype में ये prototype वर्ड थोड़ा सा डेंजर लगता है, बट अगर ये आपको समझाए तो बताने के लिए भी बहुत ईजी है, राइट। अब इसके आगे का पॉइंट है कि everything in JavaScript is object. ये एक सेंटेंस है जो javascript में बोला जाता है कि everything in JavaScript is nothing but object. Okay, अब ये मैंने वेरिएबल बनाया फर्स्ट नेम, इसका डेटा टाइप क्या है, स्ट्रिंग। अब इस ऑब्जेक्ट का, इस वेरिएबल का मुझे prototype निकालना है। prototype के अकॉर्डिंगली इस वेरिएबल को कुछ फंक्शंस और, अ, मेथड असाइन हुई थी, राइट। अब इस वेरिएबल का मुझे prototype निकालना है। सो देखो मैं console dot log first name dot underscore underscore prototype क्या बोल रहा है, ये निकालने दो मेरे को, अंडरस्कोर अंडरस्कोर, क्या हो गया गड़बड़, ओके फिर से अंडरस्कोर अंडरस्कोर, ठीक है। अभी देखो फर्स्ट नेम का prototype निकाला है हमने। अब फर्स्ट नेम का prototype जैसे मैंने यहाँ पे बताया था, यहाँ पे हॉवर किया तो क्या था, स्ट्रिंग। सो ये देखो यहाँ पे क्या आया, स्ट्रिंग। ओके, अब जो स्ट्रिंग है उसका भी अगर मैंने prototype निकाला, उसके बाद फिर से डॉट लिखूंगा, फिर से underscore underscore proto underscore underscore enter save. तो देखो ये क्या है मेरा, जहां पे आपको कंस्ट्रक्टर दिखता है ना पहले, ये मतलब नथिंग बट मेरा ऑब्जेक्ट है। ओके, सो अभी हम क्या देख रहे हैं कि everything in JavaScript is called, everything in JavaScript is object. Okay, so इसका एक्सप्लेनेशन देख रहे हैं कि ऐसा क्यों बोला जाता है। अब ये जो वेरिएबल है इसका हमने prototype निकाला तो क्या मिला, स्ट्रिंग, मतलब यहां तक का जो था। और स्ट्रिंग का भी मैंने prototype निकाला तो क्या मिला मुझे, ऑब्जेक्ट। ये जो कंस्ट्रक्टर मिला है स्टार्टिंग में, मतलब नथिंग बट ये मेरा ऑब्जेक्ट है। वैसे ही same case, console dot log product price dot underscore underscore proto underscore underscore, ठीक है, कुछ गलत हुआ, स्पेलिंग प्रोटो प्रॉम्प्ट हो गया। देखो प्रोडक्ट प्राइस का prototype क्या है, पहला prototype नंबर। ओके, अब नंबर का भी prototype देखना है मुझे, सो उसके बाद फिर से अंडरस्कोर अंडरस्कोर प्रोटो लिखेंगे, मतलब नंबर का prototype क्या मिला, ऑब्जेक्ट। देखो ये यहाँ पे जो मिला था ऑब्जेक्ट ही मिला। ओके, सेम चीज डेट के भी, डेट के भी पास करते हैं, यहाँ पे करंट डेट, यहाँ पे करंट डेट। अब डेट नथिंग बट ऑब्जेक्ट ही है। ओके, डेट के लिए ऐसा कुछ पैरामीटर, डेट का prototype डेट नहीं है, डेट नथिंग बट एक ऑब्जेक्ट ही रहता है। जिनको रिएक्ट पता होगा उनको पता होगा कि डेट अगर मैं टाइप ऑफ करता हूँ तो मुझे ऑब्जेक्ट ही मिलता है, राइट। या फिर डेट डायरेक्टली मैं अगर एचटीएमएल में कहीं पे प्रिंट करने का ट्राई करता हूँ तो वो एरर देता है, क्योंकि डेट में क्या रहता है, ऑब्जेक्ट रहता है, राइट। सो डेट का बाय डिफॉल्ट ही देखो ये पहला कंसोल, बाकी को मैं कमेंट करता हूँ या फिर यहाँ पे लिखते हैं डेट।
कॉमा, देखो डेट के बाद क्या मिला है, कंस्ट्रक्टर, मतलब ऑब्जेक्ट ही है। सो ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट का prototype अगेन ऑब्जेक्ट ही होगा। वैसे ही इसका देखते हैं बुलियन का, इज एक्टिव, ठीक है। बुलियन का भी prototype क्या है, ऑब्जेक्ट ही है, दिख रहा है, डायरेक्ट कंस्ट्रक्टर ही मिला। सिर्फ स्ट्रिंग और नंबर की केस में अपने को स्ट्रिंग मिला था और नंबर मिला था, बट उनका भी prototype, उनका पेरेंट prototype क्या था, ऑब्जेक्ट ही था। ये तो ऑब्जेक्ट ही है कंस्ट्रक्टर, राइट। अब अरे का देखते हैं, इसका भी दिखा देता हूँ स्टूडेंट ऑब्जेक्ट का। देखो स्टूडेंट ऑब्जेक्ट का भी क्या मिला, कंस्ट्रक्टर ही मिला, मतलब ये नथिंग, ये तो ऑब्जेक्ट ही था, दिखने में ही पता चल रहा है ऑब्जेक्ट ही था। अब अरे का देखते हैं, सिटी लिस्ट, ठीक है। अब सिटी लिस्ट में देखो क्या मिला है, square bracket, okay, square bracket मतलब अरे है, राइट। अब इसका फिर से prototype देखते हैं, सो डॉट अंडरस्कोर फिर से डॉट, ओके। सो ये देखो, मतलब पहला जो prototype था सिटी लिस्ट वन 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 करते इसको, उसमें क्या मिला था, ये अरे सिंबल है, दिख रहा है, मतलब ये अरे है, ओके। उसके बाद अरे का भी मैंने prototype निकाला, सो बाद में देख सबसे लास्ट वाला कंसोल, सो ये नथिंग बट क्या है, ऑब्जेक्ट ही मिला। So this is why it is being called कि everything in JavaScript is nothing but object, क्योंकि हम स्ट्रिंग का भी ऑब्जेक्ट देखे तो स्ट्रिंग मिला, लेकिन स्ट्रिंग का फिर से ऑब्जेक्ट देखे तो फिर से ऑब्जेक्ट ही मिला, prototype देखे तो, right. So that is why it is called कि everything in JavaScript which we create is nothing but object, okay. अब ये नल का भी देख लेते हैं, स्टूडेंट स्टूडेंट, अब ये ब्रेक होगा, can not read properties of null, क्योंकि नल की प्रॉपर्टी रीड नहीं कर सकते, डॉट नल के अंदर डॉट नहीं रख सकते ना, राइट। सो उसके वजह से वो ब्रेक हो रहा है, लेकिन इसका टाइप ऑफ अगर देखता है तो उसको ऑब्जेक्टिव मिलता है, ओके। सो इसके वजह से हम सारी जो एक नॉर्मली इंटरव्यू क्वेश्चन होता है कि why why it is said that everything in JavaScript is nothing but an object. So आपको ये एक्सप्लेनेशन देना है कि अगर लेट से मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया, उसमें स्ट्रिंग वैल्यू रखा, उसका अगर prototype निकालता हूँ तो मुझे स्ट्रिंग मिलता है, लेकिन स्ट्रिंग का फिर भी prototype निकालता हूँ तो मुझे क्या मिलता है, ऑब्जेक्ट ही मिलता है। Same goes for object, same goes for number, array, boolean और सबका, okay. So that's why it is called everything in JavaScript is object only, okay. So ये अब Code मैं रिमूव करता हूँ। अब प्रॉपर एक एग्जांपल देखते हैं कि prototype मतलब क्या होता है। होप कि ये एग्जांपल देखने के बाद आपको समझेगा, ओके। अब मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ, उस वेरिएबल में मैं ऑब्जेक्ट स्टोर करता हूँ, स्टूडेंट या फिर एम्प्लॉय क्रिएट करते हैं, एम्प्लॉय, ओके, इसमें दो प्रॉपर्टी रखता हूं मैं, नेम EMP ID, ठीक है, सिटी रख लेते हैं, ठीक है। अब इसमें मुझे क्या करना है, एक प्रॉपर्टी और एक प्रॉपर्टी रखूंगा, प्रिंट नेम नाम की प्रॉपर्टी है, लेकिन इसमें क्या स्टोर करूंगा मैं, फंक्शन स्टोर करूंगा। और इस फंक्शन में क्या करूंगा मैं, console dot log name access करूंगा, ठीक है। प्रॉपरली देखो मैंने क्या किया, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। सो सिंपली मैंने क्या किया है, एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया एम्प्लॉय नाम का, उसके अंदर तीन प्रॉपर्टीज रखी, तीन फील्ड्स रखी, उसमें कुछ वैल्यू रखी, और प्रिंट नेम में क्या स्टोर किया है, फंक्शन, और उस फंक्शन में मैं क्या एक्सेस कर रहा हूँ, नेम नाम की प्रॉपर्टी एक्सेस कर रहा हूँ। ओके, अब employee dot print name, print name क्या है, मेरा फंक्शन है, सो ऑब्वियसली उसको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। सेव, गलत हुआ है, सॉरी, तो मुझे यहाँ पे दिस के साथ एक्सेस करना है। Let's save. अब देखो नाम प्रिंट हुआ है, राइट। सो मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया, उसमें सर्टन प्रॉपर्टीज क्रिएट की और एक प्रॉपर्टी में मैंने क्या किया, फंक्शन स्टोर किया, और उस फंक्शन में ये जो प्रॉपर्टीज थी वो मैंने दिस के साथ एक्सेस किया, राइट। अब employee dot get print name अगर मैं करता हूँ तो ये फंक्शन कॉल होगा और उस फंक्शन के अंदर नेम दिस क्या पॉइंट करेगा, दिस मतलब ये करंट, करंट जो मतलब दिस कहाँ पे लिखा हमने दिस, ये ऑब्जेक्ट के अंदर। सो दिस इस ऑब्जेक्ट को रेफर करेगा और दिस के बाद नेम, अगर ये ऑब्जेक्ट में नेम नाम की प्रॉपर्टी उसको मिली तो वह नेम नाम की प्रॉपर्टी प्रिंट करेगा, इसलिए चेतन नाम की वैल्यू प्रिंट की। ओके, अब ये मेरा ऑब्जेक्ट है, उसमें एक फंक्शन है। अब मैं दूसरा ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, लेट एम्प्लॉय या फिर स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, student is equal to object, फिर से इसके अंदर name Sachin Tendulkar, city Pune, hobby playing cricket, ओके, ये मेरा दूसरा ऑब्जेक्ट है। अब यहाँ पे prototype मतलब क्या है वो थोड़ा सा समझेगा। ये नॉर्मली हमारे डेली लाइफ में जब कोडिंग करते हैं, आपका आप, आपका project प्लेन सिंपल है तो ये चीजें कभी नहीं आने वाली, बट ये सिर्फ इंटरव्यू तक ही लिमिटेड है। ओके, अब ये जो ऑब्जेक्ट है उसके prototype में ये प्रॉपर्टीज है और ये एक फंक्शन है। अब मैं क्या करूँगा, स्टूडेंट के prototype को एम्प्लॉय का prototype असाइन करूँगा। अब कैसे करता हूँ वो देखो। अब फिलहाल मैं स्टूडेंट डॉट प्रिंट नेम ये अगर ट्राई करके देखता हूँ तो ऑब्वियसली कुछ नहीं होगा ना, क्योंकि स्टूडेंट में प्रिंट नेम नाम का फंक्शन ही नहीं है मेरे पास, तो वो ब्रेक हुआ। Student dot print name is not a function, print name नाम का फंक्शन है ही नहीं मेरे पास स्टूडेंट ऑब्जेक्ट में। बट मुझे क्या करना है, ऐसा ये मेरा फंक्शन ऑलरेडी एक ऑब्जेक्ट में बना हुआ है, ऐसा ही फंक्शन। अब इस फंक्शन में क्या किया है, दिस डॉट नेम नाम की प्रॉपर्टी एक्सेस की है। अब इस फंक्शन में भी दिस डॉट नेम नाम की प्रॉपर्टी है, राइट। सो फिर से ये चीज मैं यहाँ पे लिखूं, उससे अच्छा ये चीज मुझको रीयूज करनी है। इस ऑब्जेक्ट में ये जो फंक्शन बना हुआ है इसको मुझे रीयूज करना है। सो, इस ऑब्जेक्ट का prototype मुझे स्टूडेंट के prototype में असाइन करना है। सो, अभी देखो कैसे करते हैं। So student dot underscore underscore proto underscore underscore is equal to मैं क्या असाइन करता हूँ, एम्प्लॉय असाइन करता हूँ, ठीक है। अब पहले क्या हुआ था, ये जब मेरी लाइन प्रेजेंट नहीं थी तब मुझे एरर मिला था यहाँ पे। अब देखो मिला सचिन तेंदुलकर, राइट। अब ये कुछ जादू नहीं है। अब हुआ क्या है, एम्प्लॉय के ऑब्जेक्ट में मेरे पास ये प्रिंट नेम के प्रिंट नेम प्रिंट नेम नाम की मेथड थी। अब इसका prototype मैंने क्या किया, स्टूडेंट के prototype को दे दिया। मतलब इस इस ऑब्जेक्ट में जितने भी प्रॉपर्टीज और मेथड्स थी वो स्टूडेंट को भी असाइन हो गई ये लाइन के वजह से। सो, इसलिए मैं स्टूडेंट डॉट करता हूं तो मैं यहाँ का फंक्शन यूज कर सकता हूं। और यहाँ पे भी मैंने नेम नाम की प्रॉपर्टी यूज की है और यहाँ पे भी नेम। अब यही अगर मैं यहाँ पे एस टी यू डी नेम करूंगा तो नहीं मिलेगा। देखो दोनों जगह चेतन चेतन ही प्रिंट हुआ, क्योंकि इस ऑब्जेक्ट में नेम नाम की प्रॉपर्टी ही नहीं है, तो वो कौन सी एक्सेस करेगा, यहाँ की। बट अगर मेरे दूसरे वाले ऑब्जेक्ट में स्टूडेंट डॉट नेम करता हूं तो वो क्या करेगा, पहले नेम नाम की प्रॉपर्टी इसमें है क्या, तो वो पकड़ेगा। देखो यहाँ पे इसलिए सचिन तेंदुलकर प्रिंट किया। अगर यहाँ पे इस ऑब्जेक्ट में ये लाइन जब रन करता हूँ, इस ऑब्जेक्ट में नेम नाम की प्रॉपर्टी नहीं है, तो वो पेरेंट जिसका prototype हमने इसमें स्टोर किया ना वहां की प्रिंट कर देगा। इसलिए वहां पे उसने चेतन चेतन दो बार प्रिंट किया था।
और अगर ये नहीं करता हूं मैं, असाइन नहीं किया मैंने, तो फिर एरर मिलेगा, क्योंकि स्टूडेंट ऑब्जेक्ट में प्रिंट नेम नाम का कुछ है ही नहीं ना, राइट। कंसिडर, समझा अभी? ये prototype है। अगर ये तीन चीजों सम, तीन चीजें समझी है, पहला मतलब हर एक डॉट के बाद जो आता है, फिर everything in JavaScript is nothing but object, और ये एग्जांपल, अगर ये तीन समझा है तो आप एक्चुअली थोड़ा सा इमेजिन कर सकते हो कि prototype मतलब क्या है। Nothing but kind of properties समझो, ओके, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग आपको जो समझ में आता है प्रॉपर्टीज कंसिडर करो। नथिंग बट ये क्या हुआ, एम्प्लॉय की एक प्रॉपर्टी थी, अब एम्प्लॉय के अंदर जो जो चीजें थी वो हमने क्या कर दिया, स्टूडेंट के prototype को असाइन कर दिया, राइट। इसलिए स्टूडेंट डॉट नेम भी करता हूं, अगर ये नेम प्रॉपर्टी यहाँ पे नहीं रहती तो यहाँ की प्रॉपर्टी वो दे देता था, राइट। सो ऐसे ये काम करता है। सो होप ये ऐसा नॉर्मली इंटरव्यू में पूछा जाता है कि ये अगर ऐसा है, इतना ही देते हैं, और ये पूछा जाता है कि ये अगर रन करता हूं मैं तो आउटपुट क्या रहेगा। ओके, सो ये अगर आपको prototype पता है तब आप बता सकते हो कि भाई ये नेम नाम की प्रॉपर्टी यहाँ पे भी है तो स्टूडेंट में ये फंक्शन एक्सेसिबल रहेगा और यहाँ पे नेम ये वाला प्रिंट करेगा। Okay, so this is everything what I wanted to explain regarding prototype. अब prototype में ऐसे कुछ प्रोग्रामिंग के स्निपेट्स आते नहीं है, बहुत कम आते हैं। ये एक, ये एक था और एक है प्रोटोटाइपल इनहेरिटेंस, लेकिन वो आप अवॉइड कर सकते हो। ओके, जरूरी नहीं है कि सब कुछ आपको पता ही हो। सो, अगर आप एक दो क्वेश्चन नहीं पता है भी बोलते हो तो भी चलेगा। ओके, बट prototype क्या है, और ये एक एग्जांपल हो गया, फिर everything in JavaScript is prototype, ये तीन टॉपिक भी अगर आप क्लियर करते हो तो भी सफिशिएंट है, right. So that's it with this video.